गर्मा गर्म momos खाना तो हम सभी को अच्छा लगता है और ये कई सारे तरीक़ों से बनाए जाते हैं। इसके लिए हमें आटा लगाना पड़ता है, स्टफिंग बनानी पड़ती है और भी बहुत सारी चीज़ें। तो आज मैं आपकी सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस recipe में लेकर आई हूँ। ना तो आपको आटा लगाना है, ना ही आपको स्टफिंग बनानी है। बहुत ही मज़ेदार सी recipe है, ज़रूर से देखिएगा। साथ ही हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और नए तरीके की चटनी। इस चटनी को आप momos के साथ ही नहीं, कई सारी चीज़ों के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। और साथ ही आपको इसमें momos का ही नहीं, ग्रेवी में डूबने के बाद मंचूरियन का भी टेस्ट आएगा। तो ये two-in-one recipe एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको recipe पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही एक छोटी सी घंटी आएगी, उसे भी दबा लीजिएगा और ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि रोज़ आपको एक नई वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें और ये बिल्कुल ही फ्री है। चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले momos में डालने के लिए सब्जियां तैयार कर लेते हैं। इसमें मैंने यूज़ किया है आलू, शिमला मिर्च और गाजर। आप अपने हिसाब से जो भी सब्जियां पसंद करें वो ले लें और उसे बहुत ही बारीक बारीक से चॉप करना है। जितना बारीक आप चॉप कर सके उतना बारीक काट लीजिए। तो चलिए शिमला मिर्च को भी काट लेते हैं, आलू को भी काट लिया है और गाजर को भी सेम तरीके से बारीक बारीक काट लेंगे और इन्हें डाल देंगे एक बड़ी सी बोल में। देखिए, आलू अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, आलू के बजाय आप प्याज ले सकते हैं या फिर आप आलू के साथ प्याज भी डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आलू ही डालें। अब डालेंगे हरी मिर्च। तो एक मैंने छोटी सी हरी मिर्च ली है बारीक बारीक काट के। एक इंच इतना टुकड़ा अदरक का लिया है, उसको हम ग्रेट करके डालेंगे। आप इसे भी चाहे तो बारीक काट सकते हैं। थोड़े से लहसुन डालेंगे, लगभग 3 या 4 कलियाँ, उसे भी हम ग्रेट कर लेते हैं ताकि एकदम बारीक बारीक से हो जाए। आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। और अब डालेंगे नमक। तो मैंने यहाँ पर सेंधा नमक का यूज़ किया है, आप वाइट सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, टेस्ट के हिसाब से डालिए और थोड़ा डालिएगा। अब लिया है मैंने मैदा। तो मैंने 4 बड़े चम्मच मैदा लिया है। अगर आप मैदा नहीं खाते हैं तो चावल के आटे से भी बनाया जा सकता है। तो 4 टेबलस्पून चावल का आटा भी अगर आप अगर मैदा स्किप कर रहे हैं तो डाल सकते हैं। मैदा डालने के बाद डालेंगे इसमें काली मिर्च, लगभग 6 या 7 दानों को मैंने दरदरा सा कूट लिया है। और थोड़ा सा मैं वाइट सॉल्ट ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल 2 चुटकी के आसपास। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब्जियों में काफ़ी मात्रा में पानी होता है। तो ये जो हमारा मैदे का मिक्सचर है वो बढ़िया से इसके ऊपर कोट हो जाना चाहिए। थोड़ी देर के बाद ही आप देखेंगे कि एकदम चिपकने लगता है इसके ऊपर। तो ध्यान रहे आपको इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। और अगर आप सब्जियां ज़्यादा ले रहे हैं तो मैदे की क्वांटिटी भी आपको ज़्यादा करनी होगी। देख सकते हैं सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और जो भी सब्जियां थी उनके ऊपर मैदा बढ़िया से कोट हो चुका है। यानी अगर आप इसको अपने हाथों में इस तरीके से बांधें तो एकदम बॉल की तरह बनना चाहिए। ये देखिए, अगर नहीं बन रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं या फिर अगर आपको गीला लग रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा डाल सकते हैं। ये देखिए, एकदम छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे। आप चाहें तो ओवल शेप में भी बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद आए वैसे कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने गोल गोल इसके बॉल्स बना लिए हैं। और मैदा देखिए बहुत ज़्यादा नहीं करना है, इतना रखना है कि अच्छे से बाइंड हो जाए बस। चलिए सारे बॉल्स हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, ज़रूर से देखिएगा।
ये देखिए एकदम छोटे छोटे से बनाएंगे, बहुत बड़े नहीं बनाएंगे क्योंकि जब कुक हो जाते हैं तो थोड़े से फूलते भी हैं। अब इनको स्टीम करने के लिए मैंने यहाँ पर ये जाली वाली प्लेट ली है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल थाली ले सकते हैं और उसके नीचे एक सूती कपड़ा बिछा लीजिए पतला सा, जिससे कि आपके momos में जो स्टीम होने के बाद पानी आएगा वो इसको चिपचिपा ना करे और कपड़ा ही गीला हो, momos गीले ना हो। तो मैंने यहाँ पर ये जाली वाली प्लेट ली है, आप चाहें तो ये तरीका भी ट्राई कर सकते हैं, कपड़े लगा करके भी स्टीम कर सकते हैं। तो चलिए इसको अब हम स्टीम कर लेते हैं। थोड़ा सा दूर दूर पर ही रखा है ताकि ये कुक होने के बाद चिपकेंगे नहीं। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म होने रखा है, लगभग डेढ़ कप पानी डाला है। पानी अच्छे से उबल रहा है तो अब हम इसमें ये प्लेट अपनी रख देंगे। अगर आप नॉर्मल कढ़ाई का यूज़ कर रहे हैं तो कोई भी नीचे कटोरी या फिर जाली या स्टैंड रख दें जिससे कि पानी जाली में या फिर प्लेट से टच ना हो। अब इसको 10 मिनट हम इस तरीके से स्टीम होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। और 10 मिनट के बाद आप देखिए कि एकदम ट्रांसलूसेंट से हो जाते हैं, चमकदार हो जाते हैं। और अगर आप हाथों से टच करें ना तो चिपचिपे से नहीं होने चाहिए, एकदम चमकदार हो जाने चाहिए, यानी ये बढ़िया से कुक हो चुके हैं। और अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि थोड़े से कच्चे और चिपचिपे से लग रहे हैं तो थोड़ी देर और आप इनको स्टीम कर लीजिए। चलिए गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और इनको पूरी तरीके से ठंडा होने देते हैं, फिर हम इनको निकालेंगे। तब तक चलिए हम इसके लिए सॉस बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन गर्म होने रख दिया है, इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच के आसपास कुकिंग ऑयल, थोड़ी सी हरी मिर्च, लगभग एक मैंने हरी मिर्च ली है बारीक कटे हुए, इसको भी डाल देंगे तेल में। अब लिया है मैंने लहसुन, जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है, तो पाँच से छः लहसुन यहाँ पर बारीक काट करके लेंगे और इसको भी हम थोड़ी देर भून लेंगे। हल्का सा तेल में फ्लेवर आ जाए। लहसुन को हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना है क्योंकि जले हुए लहसुन का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगता है, तो बस इसको थोड़ी देर भूनिएगा। चलिए अब डाल देंगे इसमें सब्जियां। तो मैंने थोड़ी सी यहाँ पर शिमला मिर्च ली हुई है, एक टेबल स्पून के आसपास बारीक कटे हुए। अब डालेंगे प्याज, तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चम्मच के आसपास बारीक कटे हुए प्याज डाले हैं और इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और बढ़िया से पका लेंगे। तो पहले एक मिनट शुरुआत के इनको थोड़ा देर भूनना होगा, उसके बाद ढक्कन लगा देंगे और थोड़ा सा इनको सॉफ्ट होने तक कुक होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। और अब यहाँ पर एक छोटी सी बोल के अंदर डालेंगे सॉस। तो मैंने यहाँ पर ये रेड चिली सॉस लिया है। ये देखिए, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं हो तो आप टोमेटो केचप भी ले सकते हैं तीखे वाले। तो ये मैंने एक टेबल स्पून के आसपास इसमें डाल दूँगी बोल में। सेम उसी चम्मच से नाप कर डालेंगे टोमेटो केचप। तो ये केचप मैंने घर में बनाया था, अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। बहुत ही ताज़े टमाटर से एकदम बिना केमिकल के इस recipe को बनाया है मैंने, जाकर ज़रूर से देखिए। अब डालेंगे सोया सॉस। तो ये मैंने लाइट सोया सॉस लिया है, अगर आप थिक वाला ले रहे हैं तो थोड़ा सा डालिए, एक आधी छोटी चम्मच के आसपास। एक चम्मच मैंने सोया सॉस भी डाला है। अब डालेंगे विनेगर। तो ये एप्पल साइडर विनेगर है, इसका टेस्ट आपको बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगता है और आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा या फिर नॉर्मल ग्रोसरी स्टोर पे भी आपको ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। तो आप कोई से भी ब्रांड के ले सकते हैं। और अगर आप विनेगर नहीं डालना चाहते हैं तो नींबू का रस आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो वो भी आप डाल सकते हैं। एक छोटे चम्मच ही डाल देंगे हम इसमें पिज़्ज़ा मिक्स, हर्ब्स या फिर सीजनिंग, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो डाल दीजिए। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, भूल जाइए।
अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस मिक्सचर में आप चाहें तो कॉर्नफ्लोर वगैरह भी डाल सकते हैं, जिससे कि आपका जो सॉस बनेगा वो काफ़ी थिक सा बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। तो मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर नहीं डाल रही हूँ, बिना कॉर्नफ्लोर के ही बनाएंगे। चलिए चेक करते हैं हमारा जो प्याज और शिमला मिर्च है, देखिए बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटर हमें सबसे लास्ट में डालना है ताकि ये जल्दी से कुक ना हो जाए और थोड़े से साबुत साबुत से दिखने भी चाहिए, इसलिए हम इनको सबसे लास्ट में ऐड कर रहे हैं। चलिए इनको मिला लेते हैं और अब डाल देंगे अपना सॉस। तो पूरा ही मैंने इसमें डाल दिया है और अब डालेंगे पानी। तो 2 से 3 टेबलस्पून पानी पहले डाल देते हैं थोड़ा सा, बाद में भी थोड़ा सा और ऐड करेंगे ताकि सॉस की एक थिक ग्रेवी हमारी तैयार हो जाए। टमाटर को बढ़िया से हमें कुक करना है ताकि अच्छे से सॉफ्ट से हो जाए। तो चलिए 3-4 टेबलस्पून पानी और डाल देंगे। कुल मैंने चौथाई कप के आसपास पानी डाला है और अब इनको बढ़िया से कुक होने देंगे। नमक डाल लीजिए स्वाद के हिसाब से। और अब टमाटर जब तक हमारे एकदम सॉस जैसे नहीं होती सारी चीज़ें, तब तक हम इनको पकाएंगे। सारी जो सब्जियां हैं वो बढ़िया से एकदम स्मूथ हो जानी चाहिए। चलिए 4-5 मिनट हम इनको ढक्कन लगा देते हैं और फ्लेम को लो से मीडियम कर देते हैं। 4 से 5 मिनट के बाद देखिए सॉस हमारा एकदम गाढ़ा हो गया है। इनको मैंने एकदम धीमी आंच पर पकाया है। अगर आप हाई फ्लेम पे पका देंगे ना तो ये सारा पानी सूख जाएगा और फिर आपका सॉस टेस्टी नहीं बनेगा। तो इनको हम थोड़ा सा इस तरीके से मैश कर लेंगे ताकि एकदम अच्छे से स्मूथ हो जाए। ये देखिए एकदम से स्मूथ हो गए हैं और इतना ही गाढ़ा हमें रखना है, बहुत ज़्यादा एकदम मैश नहीं कर देना है। थोड़े से बारीक कटे हरे धनिए के पत्ते या फिर प्याज के पत्ते डाल सकते हैं, ग्रीन वाले, स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स। थोड़े से अदरक के लच्छे डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए गैस का फ्लेम बंद करते हैं। सॉस हमारी बिल्कुल तैयार है, बहुत ही चटपटी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और अब यहाँ पर हमारे जो momos बनाए थे वो भी बढ़िया से ठंडे हो गए हैं, बहुत ठंडे भी नहीं हुए हैं, इन्हें हमें गरम-गरम ही सर्व करना होता है, लेकिन ये इतने ठंडे हो चुके हैं कि हम इसे हाथों से टच कर सकते हैं। तो देख सकते हैं एकदम मज़ेदार लग रहे हैं ना। आपको खाने के बाद पता ही नहीं चलेगा कि आपने वो स्टफ़ वाले momos नहीं बनाए हैं। और देखिए कितनी स्पॉन्जी और नरम है, देख रहे हैं। तो बिना झंझट के आप ये एकदम टेस्टी से momos ज़रूर से बनाइए। अंदर से पूरी तरीके से कुक हो चुके हैं और काफ़ी मज़ेदार बने हैं। ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिएगा। आप इसमें सब्जियों में पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं ग्रेट करके या फिर बारीक काट करके। तो सब्जियां आपके ऊपर हैं, आप चाहें तो उसको अपने हिसाब से और भी टेस्टी बना सकते हैं, फ्लेवर डाल सकते हैं। तो एक बार ये वाले momos बनाकर ज़रूर से देखिएगा, आपको वो स्टफ़ वाले momos की कभी याद नहीं आएगी। और यहाँ पर जो हमने सॉस बनाकर तैयार किया है ये भी बिल्कुल तैयार है गर्मा गर्म से। इसमें हम जो momos हैं उनको डिप करेंगे और बहुत ही चटाकेदार सॉस के साथ खाएंगे। इसमें डिप करने के बाद आपको इसमें मंचूरियन का भी टेस्ट आएगा, क्योंकि जो ग्रेवी बनाई है हमने मंचूरियन के टेस्ट वाली ग्रेवी बनाई है। तो आप इसे चॉपस्टिक से खाएं या फिर चम्मच से खाएं, जैसे आपको पसंद आए वैसे खाएं, या फिर हाथों से भी डिप करके खाइए। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और एक बार तो बनाना बनता है, ज़रूर से एक बार ट्राई कीजिए। Two-in-one recipe आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगी और आपके बच्चों को भी अच्छी लगेगी। और गारंटेड है कि आप इस recipe को एक बार खाएंगे ना तो बार बार बनाने वाले हैं, क्योंकि इसका टेस्ट ही इतना औसम है। two-in-one ये recipe आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। अगर आप सिर्फ momos बना रहे हैं तो नॉर्मल चटनी के साथ या फिर momos चटनी या फिर शेजवान चटनी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप ये चटनी बनाएं। देखिए कितनी नरम बने हैं, एकदम मज़ेदार। तो momos बनाने का ये इनोवेटिव तरीका आपको कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। हर एक recipe को हम यहाँ पर नया और आसान बनाते हैं हर रोज़। तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपके पास रोज़ एक नई वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो एंजॉय कीजिए नए तरीके के momos की recipe को और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए फिर मुलाकात होगी आपसे अगली एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.